जिद और अपने पागलपन को पूरा करने के लिए। यह कहानी है स्पेस एंटरप्रेन्योर पवन कुमार चंदना की। सो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर ले, ये मुझे मोटिवेट करेगा। 18 नवंबर 2022 को पवन कुमार ने पहला private rocket Vikram S Satish Dhawan space centre Sriharikota Andhra Pradesh से लॉन्च करके इतिहास रच दिया। स्वयं प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके इस ऐतिहासिक अचीवमेंट के लिए पवन कुमार और उनके टीम को बधाई दी। 5 साल तक पवन कुमार इसरो में स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च सेगमेंट में एज अ डिप्टी मैनेजर के तौर पर काम करते रहे। इस दौरान इसरो के बहुत सारे rocket लॉन्चिंग टीम में भी वे एक्टिवली पार्टिसिपेट होते रहे। 2018 में पवन कुमार ने अपने सपनों को पूरा करने के लिए इसरो की नौकरी छोड़ देते हैं। पवन कुमार कहते हैं कि कॉलेज की आखिरी दिनों में वे rocket के प्रति बहुत आकर्षित हो गए थे। वे कहते हैं कि rocket एक जबरदस्त मशीन है जिसमें अर्थ की ग्रेविटी को पार करने की असीम क्षमताएं हैं। rocket के प्रति अपने इस दीवानगी और पागलपन के चलते पवन कुमार ने 12 जून 2018 को skyroot aerospace नाम की कंपनी का गठन करते हैं। यह इंडिया का पहला स्पेस टेक स्टार्टअप है। सिक्योर्ड गवर्नमेंट जॉब छोड़कर स्पेस एंटरप्रेन्योर बनना बहुत टफ और रिस्की डिसीजन था। पवन कुमार कहते हैं कि 2018 में स्पेस वेंचर स्टार्ट करना कोई आसान काम नहीं था। इसमें बहुत सारे ब्यूरोक्रेसी इन्वॉल्व थी, कोई क्लियर गाइडलाइंस भी उस समय नहीं था, ह्यूज कैपिटल रिक्वायरमेंट था। दूसरी तरफ rocket बनाना कोई आसान कार्य भी नहीं था। इसमें बहुत सारा कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व होता है जो कि rocket के फेल्यूर रेट को काफी बढ़ा देता है। फिर भी कहते हैं ना, हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा। 24 जून 2020 को भारत सरकार ने डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर में एक independent nodal agency in space का गठन किया। इन स्पेस यानी कि Indian National Space and Authorisation Centre. जैसे Reserve Bank of India Bharat के सभी बैंकों को रेगुलेट करती है, उसी तरह इन स्पेस का गठन प्राइवेट स्पेस एक्टिविटीज को रेगुलेट करने के लिए किया गया है।
इन स्पेस प्राइवेट पार्टीज और इसरो के बीच एक मीडियम के तौर पर कार्य करती है। एजेंसी यह सुनिश्चित करती है कि प्राइवेट पार्टीज और इसरो दोनों स्पेस बेस्ड एक्टिविटीज को ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाए और इसरो के स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर को both ground and space scientific and technical resource एवं डाटा को इंटरेस्टेड प्राइवेट पार्टीज को हैसल फ्री एक्सेस मिल सके। Skyroot aerospace के सक्सेसफुल rocket लॉन्च ने इंडिया को भी प्राइवेट स्पेस मिशन कैटेगरी में एलिट क्लास ग्रुप में शामिल करवा दिया। दुनिया में 5 सबसे बड़े प्राइवेट स्पेस सेक्टर प्लेयर हैं। Number 1 Orbital Sciences Corp, second number पे है स्पेस एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजी कॉर्प यानी स्पेसएक्स, थर्ड पे है ब्लू ओरिजिन, फोर्थ पे है रॉकेट लैब और पांचवें नंबर पे है लॉकहीड मार्टिन। पवन कुमार के साहस ने और उनके पागलपन ने इंडिया को भी प्राइवेट स्पेस सेक्टर में शामिल कर दिया।